हमारे अगली पेसकस अगली पड़ताल देखिए ऐसी जहां पर विकास पागल हुआ है देखते रहिए लपेटे में नेता जी निमत से हमारे संबादाता मंगल कुस बहा की रिपोर्ट निमत जिले के मनाशा तैसील के ग्राम आतरी के आसपास की ग्रामिल सड़क को मांग को लेकर जल सत्र गरव नदी में उत्रे दरसल 24 अगस्त को जिले में भारी हुई बारिस के करण आतरी बासाम ली गाओं के बीच गांधी सागा डूप छेतर की पाल पर बनी शड़क तोड़ गई थी जिसके चल्चे छेतर के करीब 40 ग्राम से सीधा संपन तोड़ गया था तब ततकालीन बिदाइक वप्रशासन ने आला अधिकारियों ने ग्रामिलों पर भरोसा दिलाया था जल्दी ही रास्ता बना दिया जागा मगर एक माह बीच जाने के बाद भी रास्ता नहीं बना ऐसे में आकरोशित आसपास के ग्रामिलों ने आज जल सत्र गरा किया उनक जल दिन बनाने की मांग जब तक सड़क का काम नहीं चालू होगा तब तक पानी से नहीं निकलेंगे कि इसको जाने में बहुत परेशानी हो रही है पुरियां पर इतना पानी है कि हम निकलने में बहुत हमें तखली होती है अब जाता हूं आज आपके साथ पानी में ठीक है तो इससे क्या हो जाएगा क्या सोलूशन नहीं है ना अपन बाहर आके घ्राम सबा करते हैं उसके बाद सबके साइन होते हैं डोकुमेंट लेके जाते हैं मैं आगे बेजूंगा किसा रासी नहीं है आप दो जातारा से हमारे संबाददाता नीरंचोबी की रिपोर्ट आज जातारा में कांग्रेस कारी कर्ताओं ने भारती जनता पाईटी द्वारा जनता के बीच की गई भारी अनमित पाइज की गाई दो जबाब दो के स्री महामाहीं राजपाल जी को एक ग्यापन जाता अनविवागी अधिकारी के द्वारा सोपा अधिकारियों को सोपा ग्यापन में 15 बर्स से लगातार जतारा छेतर की जनता बिरुजगारी के करण पलाइन कर रही है भाजापा ने क्या किया प्रदान मंतरी फसल वीमा योजना का प्रिमियम लेने के बाद भी वीमरासी हमारे क किसान भाईयों को नहीं मिली मुक्ष मंतरी की घोषणाओं के 15 बर्स बाद जमीनी बेतबा असरसोरा बांद का निर्मार कार प्रारम नहीं हुआ जतारा छेतरी की जनता पचास प्रतिसत किसान आज भी सूखाराहत की रासी से बंचित हैं सूखाराहत में जब उनके साथ भ पूरी करोगे आपकी सरकार में किसान तलेत नोचवान सब पेहाल हैं माईलाओं की सुरक्षा नहीं हो रही है हमारा मत्पेदेश बराद शारंग पर से हमारे संबाद दाता गुलाम हसन की रिपोर्ट आगरा मांबे रोड एनस थरी पचौर मौ के बीच में खतरनाक एक्सि आवस्ता में हास्पिटल पहुँचा गया है जहां घायलों को गंबीर सुचना पर ततकाल पूलिस पहुची और हास्पिटल पहुचा गया बताया गया इनोबा कार में घायलोगों का कीमती सामान रखा हुआ था सारंग पूर के कुछ जवाबदाल लोगों ने एक्सिडें प्रभारी से बात कर उनको कीमती सामान बापिस किया घायलों का इलाज जा रही है राजगर से हमारी संबाद दाता कोशल लैलित की रिपोर्ट हाश्टल में मैफूज नहीं है छात्राएं खिलची पूरु से छापी हेड़ा नगर में सुरक्षा के पुक्ता इंतिजाम नहीं होने से बना रहता है डर अधीक छाका भी हाश्टल में रहती है नदारत जी हाँ हम छापीगडा के कश्टूर वा गांधी चात्रावास में आज भी चात्र चात्राएं मेफूज नहीं रहती हैं सुरक्षा के पुक्ता इंतिजाम नहीं होने से छात्राओं के मन में हमेशा डर बना रहता है बलकाओं को सिक्षा की मुखधारा से जोड़ने उने खाने पीनी सुबीदा उपलब्द कराने के मद्दे नजर जिले में दरजन चात्रावास संचाले थे हैं लेकिन किसी भी कन्या चात्रावास में सुरक्षा के पुक्ता इंतिजाम नहीं हो पाए हैं कभी भी अधिक्ष का की मौजूदगी नजर नहीं आती है जिसका पाइटों के बाबजू सुरक्षा के पुक्ता इंतिजाम नहीं होने से चात्रावें हास्टल में डरी हुई और सैमी रहती हैं चापेड़ा नगर में कस्तूर वा गांधी चात्रावास में अधीक्ष का नदारत मिलते हैं हालाकि हास्टल में चात्राओं कुछ घंटे तक अधीक्ष काओं की उपस्तिती की बात सुईकारी है वहीं कहीं चात्राओं ने दभी जुमान से हास्टल की सुरक्षा वेवस्ता पर सवाल या निशान खड़े कर दिये हैं अधिक्षक जो है उसकी सतरकता का उसको भी सतरक रहना पड़ता है वह अगर सतरक रहेगा वह अगर पूल ड्यूटी करेगा तो वागाए ता महां चात्राओं समय जिक्ष का जमवाड़ा हो गए निए वह पूलिस अगर जाना